नमस्कार दोस्तों दोस्तों बोरोसिल रिन्यूएबल के क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ चुके हैं अभी अभी नंबर्स आए हैं। और देखिए, मैं इस स्टॉक के ऊपर तब चर्चा करता था जब स्टॉक बहुत भयंकर गिरावट दिखा रहा था। स्टॉक वहाँ से ऑलमोस्ट मैं कहूँगा, अगर 100 परसेंट भी नहीं मानेंगे आप तो जब हम चर्चा कर रहे हैं वहाँ से स्टॉक ऑलमोस्ट 80-90 परसेंट का रिटर्न दे चुका था। और क्वार्टरली थ्री के नंबर से पहले मैंने कहा था, देखिए इस बार भी कोई बहुत पॉजिटिव सरप्राइज आ जाए ऐसा मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता। भारत सरकार द्वारा जो बजट में कुछ ऐलान किए गए, जो रूफटॉप फैसिलिटी की बात की गई, उसके कारण स्टॉक में काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। लेकिन क्वार्टरली नंबर से मैंने कहा कि भाई देखिए, आप अगर कुछ शॉक बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, स्टॉक को बेच के निकल जाएँ, ठीक है। पार्शियल प्रॉफिट बुक तो एटलीस्ट ज़रूर कर ले, क्योंकि इस बार भी मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई बहुत अच्छा रिजल्ट निकल आए, ठीक है। तो इस बार देखते हैं कि नंबर्स कैसे आए हैं दोस्तों, अभी तक मैंने देखे नहीं है, साथ में चल के देखते हैं नंबर्स कैसे रहे। तो देखिए ये कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं, आप देखिए सबसे पहले जो यहाँ पे नंबर आपको मिलेंगे ये लैक्स में होंगे दोस्तों, तो थोड़ा सा ना ध्यान दीजिएगा साथ में। अब चलते हैं नंबर्स की तरफ, एक एक करके चर्चा करेंगे। देखिए सबसे पहले प्योरली रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 330 करोड़ का ऑपरेशन हुआ है, जो एक साल पहले 245 करोड़ था, 245.7 करोड़ था, 74 करोड़ था, और पिछले क्वार्टर में ये 401 करोड़ था। बात करें अदर इनकम की, तो इस बार 3.83 करोड़ है, जो एक साल पहले 9.74 करोड़ थी और पिछले क्वार्टर में 4.65 करोड़ थी। और देखिए बोरोसिल के लिए ना धंधा या वॉल्यूम ये कभी चिंता का विषय ही नहीं रहे। इनके लिए जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम रही है ये है मार्जिन का लगातार श्रिंक होना। तो ऑपरेशनल फ्रंट में ईयर ऑन ईयर में काफी अच्छा जंप है। हाँ, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक बड़ी गिरावट मैं जरूर कहूंगा, more than ten ten to fifteen percent की गिरावट होगी। लेकिन जो सबसे बड़ा गेम चेंजर जो हमें यहाँ देखना है वो इनके खर्चे, इनकी इन्वेंट्री और लास्ट में किस तरह नंबर आते हैं। तो देखिए कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड 96.43 करोड़ है, जो एक साल पहले मात्र 58.78 करोड़ थी और पिछले क्वार्टर में 95.12 करोड़ थी। बट स्टिल अब चर्चा करते हैं इन्वेंट्री कैसी है, <clears throat> माफ कीजिएगा, तो इन्वेंट्री चौदह दशमलव सात पांच करोड़ की पॉजिटिव इन्वेंट्री है, ठीक है, जो एक साल पहले ना 19.98 ऑलमोस्ट 20 करोड़ की थी पॉजिटिव इन्वेंट्री। पिछले क्वार्टर में ये 19 करोड़ की नेगेटिव इन्वेंट्री थी। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस देखेंगे 54.28 करोड़ हो गया है, जो एक साल पहले मात्र 32 करोड़ था। ये तो बहुत बड़ा जंप हो गया एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में दोस्तों। फाइनेंस कॉस्ट आपकी 74.3 करोड़ है, जो एक साल पहले मात्र 2 करोड़ रुपए थी, माफ कीजिएगा सात दशमलव चार तीन करोड़ है, जो एक साल पहले मात्र दो करोड़ थी, यानी मोर देन थ्री टाइम्स का जंप है। डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन एक्सपेंस 34.74 करोड़ है, जो एक साल पहले बारह दशमलव सात तीन करोड़ थी। यह खर्चे लगातार बढ़ रहे हैं, ठीक है। पावरफुल यहाँ कुछ मुझे लगता है राहत मिलेगी, 99.58 करोड़ है, जो एक साल पहले मात्र 81, यहाँ पर भी राहत नहीं है। और ये तब है जब आप तमाम कंपनीज में जाके देख लें तो उनके पावर और फ्यूल के खर्चे कम हुए हैं। बात करें अदर एक्सपेंसेस की, 74 करोड़ है, जो यहाँ भी 74 करोड़ थी। आप इन सबको जोड़ लें तो टोटल खर्चा 351.94 करोड़। ये तो दोस्तों खर्चे साफ दिख रहे हैं कि बढ़ गए हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। लॉस और प्रॉफिट 18 करोड़ का लॉस हुआ है, ये लगातार दूसरे क्वार्टर में लॉस हुआ है। एक साल पहले तेरह दशमलव छह तीन करोड़ था और पिछले क्वार्टर में 3.43 करोड़ था। बहुत बहुत भयंकर लॉस है। और जब हम टैक्स को सबको मिला करके देखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखें तो हम देखेंगे कि टोटल लॉस आप कह सकते हैं लॉस of profit for the period या total comprehensive income for the period, हम जरा देखते हैं साढ़े बारह करोड़ का आपको लॉस हुआ है, जो एक साल पहले आपको 64.99 करोड़ का यानी ऑलमोस्ट 65 करोड़ का प्रॉफिट था। देखिए ये कुछ भी हो, लेकिन हमको प्रॉब्लम ये है कि हम आज भी लॉस में, ये लगातार दूसरा क्वार्टर है जब ओवरऑल लॉस में आ रहे हैं, ठीक है। ऑपरेशनल फ्रंट में मैं कह रहा हूँ, आप टैक्स इश्यूज प्लस माइनस करके कर सकते हैं, बट ऑपरेशनल फ्रंट में आपने लॉस प्रोड्यूस किया है। आपकी ईपीएस जो 40 पैसा थी एक साल पहले, वो निगेटिव होकर के एक रुपये उन्नीस पैसे में आ गई है। आप चीज़ें समझ रहे हैं, निगेटिव एक रुपये उन्नीस पैसे में, ठीक है। और आप ये पॉजिटिव देख रहे हैं, ये भी आप ऑपरेशनल फ्रंट में नहीं हुए हैं पॉजिटिव प्रॉफिटेबल, तो ये बिल्कुल भी अच्छे नंबर्स नहीं है। देखिए बाजार के स्टॉक भाग जाए चल जाए इट्स ओके, बट आपके नंबर्स जो है ना वो वाकई में निराशाजनक हैं, निवेशकों को एक बड़ा झटका दे रहे हैं दोस्तों, मुझे पर्सनली ये लगता है, ठीक है। और देखिए अगर आप यहाँ पे जाएंगे और देखेंगे कि भाई हमको देखना है कि कंपनी ने यहाँ पे किस तरह की स्टैंड अलोन, तो देखिए स्टैंड अलोन में भी चीज़ें कोई चेंज नहीं है, ठीक है। यहाँ पर भी आप देखिए टोटल इनकम 244.94 करोड़ है, जो एक साल पहले आप 170 करोड़ थी। ऑपरेशन फंड में यहाँ भी आपने बहुत अच्छा किया है, लेकिन आते आते टोटल खर्चे 260 करोड़ के हो जाते हैं, जो एक साल पहले 140 करोड़ थे। यहाँ फिर भी आप थोड़े पैसे बचा लिए हैं। तो ओवरऑल ना दोस्तों यहाँ पे आगे बढ़ने का कोई मतलब नहीं है। ओवरऑल आप समझें तो ऑपरेशनल जो वॉल्यूम्स हैं वो चिंता नहीं है, लगातार मार्जिन प्रेशर और खर्चों ने हालत खराब करके रख दी, बेड़ा गर्क करके रख दिया है। तुम पता नहीं अब कल बाजार किस तरह रिएक्ट करेगा। स्टॉक बहुत ज़्यादा चल चुका है और मैं इसीलिए कहता हूँ भैया रिजल्ट से पहले प्लीज़ चीज़ों को देख लें, ठीक है। तो यहाँ तक जुड़े रहे, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद।